सो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बताते हैं कि आपको signal app को किस तरह से यूज़ करना है। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने प्ले स्टोर पर जाना है और यहाँ सर्च बार में टाइप करना है सिग्नल। इस ऐप का फुल नेम है signal private massenger. इसका लोगो इस तरह का आता है, आप देख सकते हैं, और यहाँ से इसको नीचे से इंस्टॉल कर लेंगे। अब हमारा जो ऐप इंस्टॉल हो चुका है, ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। आपको यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। या अब यहाँ पर ये आपसे कहता है signal needs access to your contacts, कि सिग्नल को आपके कॉन्टैक्ट्स को एक्सेस करने की ज़रूरत है। तो यहाँ से अगर आप नॉट नाउ करना चाहते हैं तो नॉट नाउ भी कर सकते हैं और कंटिन्यू करना चाहें तो कंटिन्यू। तो हम यहाँ से कंटिन्यू कर लेते हैं। यहाँ ये आपसे आपके कॉन्टैक्ट्स की परमिशन मांगता है, तो आपको अलाउ कर लेना है। अलाउ करने के बाद आपसे सेकंड परमिशन मांगता है आपकी फ़ोटोज़, मीडिया फाइल्स आ, की, तो आपको यहाँ से भी अलाउ कर लेना है। और आपके आ, जो भी signal to make and manage phone call, ये भी अलाउ करके आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आपका जो नंबर है वो बाय डिफ़ॉल्ट एक्सेस कर लेता है आपकी कंट्री को भी। तो आप यहाँ से इसको नेक्स्ट कर लेंगे। नेक्स्ट करेंगे तो ये आपसे कहता है a verification code will be sent to, कि जो भी वेरिफिकेशन कोड आपको दिया जाएगा वो इस नंबर पर आएगा। Is your phone number above correct, अगर आपका नंबर करेक्ट है तो ओके कर लें, नहीं है तो आप एडिट नंबर करके इसको दोबारा से टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारा नंबर ओके है तो हम यहाँ से ओके कर लेते हैं। अब यहाँ से आपको इस नंबर पर वेरिफिकेशन कोड सेंड किया जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन कोड आ चुका है और हम वेरिफिकेशन कोड फिल कर लेते हैं। फोर नाइन नाइन ट्रिपल टू यहाँ पर कोड आ चुका है, हम इसको फिल कर लेते हैं। ओके, अब ये हमारा डन हो चुका है। अब यहाँ से वो आपको कहता है कि आपको फोर डिजिट का पिन यहाँ पर एंटर करना है, तो यहाँ पर हम फोर डिजिट का पिन एंटर कर लेते हैं। नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, नेक्स्ट कर लेंगे। यहाँ कहेगा री एंटर your pin, आपने जो अभी पिन डाला था उसको दोबारा से आपको एंटर कर लेना है। तो यहाँ दोबारा से एंटर कर लेते हैं, नीचे से नेक्स्ट करेंगे। अब आपका जो पिन है वो क्रिएट हो रहा है और आपका पिन डन हो चुका है। ओके, तो अब आपका अकाउंट पूरी तरह से बन चुका है। यहाँ पर आपसे कहता है कि लास्ट नेम अगर डालना चाहें तो ऑप्शनल है, तो यहाँ पर आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहें तो कोई बात नहीं, आप नीचे से नेक्स्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं अभी नेक्स्ट कर लेती हूँ।
नीचे से नेक्स्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं हमारा जो signal app पर अकाउंट है वो पूरी तरह से बन चुका है। अब नीचे से आप इनवाइट फ्रेंड्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपको signal app के द्वारा एक यूआरएल या लिंक दिया जाएगा। आप यहाँ से शेयर के ऑप्शन पर अगर क्लिक करते हैं तो आप पहुँच जाते हैं अपनी ऐप्स में, यानी कि आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं signal app को। और whatsapp के ऊपर क्लिक करते हैं तो whatsapp कॉन्टैक्ट्स में आप पहुँच जाते हैं। यहाँ से आप जिसको भी इनवाइट करना चाहें इनवाइट कर सकते हैं और whatsapp की तरह चैटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इस तरह से बहुत ही आसानी से signal app पर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा है आपको, अगर पसंद आया है, लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की अपडेट्स आपको मिलती रहें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.